हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Organic kaksha में। तो बच्चों, हम लोग आज Class 10th का chapter number 10 light reflection and refraction start करेंगे, ठीक है। Let's start the chapter. इस चैप्टर में हम लोगों को बहुत सारे टॉपिक्स के बारे में जानना है, जैसे जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स जो है हमारे, लाइक Reflection और Refraction, ठीक है। इसी से रिलेटेड हमें बहुत सारे न्यूमेरिकल भी इस चैप्टर में देखने के लिए मिलेंगे। और मेन चीज़ है इस चैप्टर के जो न्यूमेरिकल्स हम लोग किस तरीके से सॉल्व करेंगे, वही इस चैप्टर का सबसे इम्पॉर्टेंट पार्ट है। और न्यूमेरिकल आपके जब सॉल्व होंगे जब आप लोग बेसिक कॉन्सेप्ट जो है आप लोगों को क्लियर होंगे तब, ठीक है। जिसमें हम लोग का जिस हम लोग पढ़ेंगे मिरर के बारे में पढ़ेंगे इस चैप्टर में, हम लोग लेंस के बारे में पढ़ेंगे और मिरर और लेंस के क्वेश्चंस जो होते हैं न्यूमेरिकल किस तरीके से सॉल्व होते हैं, इन सब चीज़ों से हमें डील करना है, ठीक है। तो सबसे पहले हम लोग स्टार्ट करते हैं आज Reflection से, है ना। वो लेकिन उससे भी पहले जो कि हमारे चैप्टर का थीम है Light Reflection and reflect Refraction, ठीक है। सबसे पहले बच्चों Light के बारे में जान लो कि Light क्या होता है। It is a form of energy, यह एक एनर्जी की फॉर्म है, ठीक है। Light एक एनर्जी की फॉर्म है, लाइक जैसे साउंड हमारा एनर्जी की फॉर्म है, इसी तरीके से Light भी एक एनर्जी की फॉर्म है, ठीक है। अब Light के बाद हम लोग ये एक चीज़ और जान लेते हैं कि हम लोग how can we see object, how can we see any object, हम लोग किसी भी ऑब्जेक्ट को कब देख पाते हैं, ठीक है बच्चों। किसी भी ऑब्जेक्ट को हम लोग तब देख पाते हैं जब क्या होता है कि कहीं से जो Light का सोर्स है, आप लोगों ने पढ़ा होगा कि एक ल्यूमिनस ऑब्जेक्ट होता है हमारा और एक नॉन ल्यूमिनस ऑब्जेक्ट होता है, ठीक है। ल्यूमिनस ऑब्जेक्ट में अपनी खुद की Light होती है, नॉन ल्यूमिनस में अपनी Light जो है वो नहीं होती है। तो किसी भी ल्यूमिनस ऑब्जेक्ट से, लाइक सन है आपका, ठीक है, सन से अगर कोई Light किसी ऑब्जेक्ट के ऊपर फॉल हो रही है, किसी ऑब्जेक्ट के ऊपर Light जो है गिर रही है, उसके बाद वो Light अगर रिफ्लेक्ट बैक होकर हमारी आइज तक आएगी तभी हमें वो ऑब्जेक्ट दिखाई देगा, अदरवाइज हमें वो ऑब्जेक्ट जो है वो दिखाई नहीं देगा, ठीक है। तो यही जो होता है इसमें ये फंडा काम करता है, ठीक है। अब हम लोग देख लेते हैं Reflection क्या होता है हमारा। ये तो बेसिक सी चीज़ें हैं जो आप लोग पहले से पढ़ते आ रहे हो। Reflection क्या होता है? Reflection को हम लोग हिंदी में परावर्तन कहते हैं, ठीक है। हिंदी में इसे परावर्तन कहा जाता है। अब इसमें क्या होता है, मान लीजिए कि हमारा कोई भी सरफेस है, ठीक है, ये हमारा सरफेस है, अगर इसके ऊपर हम लोग कोई भी Light इस तरीके से फॉल करते हैं, यानी कि अगर इसके ऊपर कोई भी Light आकर गिरती है, जिसे हम लोग जो रे है, रे ऑफ Light आकर इसके ऊपर गिरेगी, उसे हम लोग बोलेंगे इंसिडेंट रे। क्या बोलेंगे? इंसिडेंट रे, यानी कि हिंदी में हम लोग बोलते हैं आपतित किरण, आपतित किरण, ठीक है। और क्या होता है, जितन मान लीजिए कि ये जो लाइट इंसिडेंट रे है वो 30 डिग्री के एंगल पे इसके ऊपर आके गिरती है प्लेन सरफेस के ऊपर, देन उतना ही एंगल बना के रिफ्लेक्ट बैक भी होगी। तो जो रिफ्लेक्ट बैक होगी उसे हम लोग बोलेंगे रिफ्लेक्टेड रे। रिफ्लेक्टेड रे यानी कि परावर्तित किरण, ठीक है, इसे हम लोग बोलेंगे परावर्तित किरण। मीन्स अब हमें देखो बच्चों, हमें यहाँ पे एग्जाम में लिखने के लिए आता है कि वही, अ, जो Reflection है उसके दोनों लॉज लिखने हैं, यानी कि परावर्तन के दोनों नियम लिखने हैं। तो हम लोग परावर्तन के नियम हम लोग कैसे लिखेंगे? पहला नियम क्या कहता है कि angle I is equal to angle R होगा, यानी कि angle of incidence is always equal to angle of reflection. आपतित कोण हमेशा परावर्तित कोण के बराबर होगा, पहला नियम तो ये कहता है, Laws of reflection है, ठीक है। दूसरा नियम क्या कहता है, इंसिडेंट रे रिफ्लेक्टेड रे, और इसी के बीच में हम लोग एक इमेजिनरी लाइन ड्रॉ कर देते हैं जिसे हम लोग बोलते हैं नॉर्मल, ठीक है, या फिर कि हिंदी में इसे सामान्य रेखा बोला जाता है। तो तीसरा लॉ में क्या होगा, incident ray, normal and reflected ray lie on the same plane. ये तीनों के तीनों जो हैं, तीनों लाइंस जो होंगी हमारी सेम प्लेन के ऊपर लाई करेंगी, ठीक है। तो ये हमारे Reflection के नियम हो गए। अब हम लोग जानेंगे कि Mirrors के, हमने बोला था, मैंने आपको बताया कि हम लोग Mirrors के बारे में सबसे पहले पढ़ेंगे, जिसमें हम लोग प्लेन मिरर और स्फेरिकल मिरर के बारे में जानते हैं, ठीक है। आप लोग स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ओके, ठीक है। देखो बच्चों, मैंने आप लोगों को बोला कि मैं आप लोगों को मिरर के बारे में बताऊंगा। तो मिरर जो होते हैं हमारे दो टाइप के जनरली होते हैं। मिरर आपके टू टाइप्स के होंगे, एक होगा प्लेन मिरर और दूसरा होगा स्फेरिकल मिरर, ठीक है। प्लेन मिरर के अंदर तो हमें सिंपल एक ही मिरर के बारे में पढ़ना है, लेकिन स्फेरिकल मिरर के भी फर्दर दो पार्ट्स हो जाते हैं। एक होता है कॉनकेव मिरर, दूसरा होता है कॉन्वेक्स मिरर, ठीक है। कॉनकेव मिरर और कॉन्वेक्स मिरर। प्लेन मिरर के बारे में सबसे पहले देख लो, प्लेन मिरर कैसा, सिंपल सा इस तरीके से स्ट्रेट मिरर, जो कि आप लोग क्या करते हो घर में यूज़ करते हो, उसे हम लोग बोलते हैं प्लेन मिरर, ठीक है। अब मान लीजिए कि यहाँ पे एक लाइन है, ठीक है, बीचों बीच एक लाइन है और यहाँ पे हमारा कोई भी ऑब्जेक्ट जो है वो रखा गया है ए बी, ठीक है। एक ऑब्जेक्ट मिरर के सामने रखा है, जैसे हम लोग एक मिरर के सामने खड़े हो जाते हैं, इसी तरीके से एक ऑब्जेक्ट मिरर के सामने रखा गया। तो एक रे जो होगी इससे इस तरीके से टकराएगी, ठीक है। टकराने के बाद क्या होगा, उसी डायरेक्शन में जो है वो रिफ्लेक्ट बैक भी हो जाएगी। दूसरी रे जो है बच्चों यहाँ से ऐसे करके जाएगी, टकराएगी, देन यहाँ से रिफ्लेक्ट बैक हो जाएगी, ठीक है। यानी कि एक रे जो है बिल्कुल हेड टू हेड जाएगी, दूसरी जो है बिल्कुल यहाँ पे जो पोल है इसका उससे टकराएगी। ये पोल वगैरह क्या होता है जब मैं आपको स्फेरिकल मिरर समझाऊंगा तब मैं बताऊंगा आपको, ठीक है। इसमें अभी जनरल खाली देख लो। अब यहाँ से क्या होगा, अगर मैं एक इमेजिनरी लाइन इस तरीके से ड्रॉ करता हूँ, ठीक है, और यहाँ पे इस तरीके से ड्रॉ करता हूँ, तो जहाँ पे ये दोनों लाइन जो है मीट होंगी वहीं पे हमारा जो है ऑब्जेक्ट की जो इमेज है वो बनेगी, यानी कि ए डैश बी डैश। समझे बात को? तो यहाँ पे जहाँ पे ये दोनों लाइंस इमेजिनरी लाइंस आपस में मीट होंगी वहीं पे हमारा ऑब्जेक्ट जो है बनेगा। आप ज़रा ध्यान कीजिए कि आपने शीशे में अगर अपने आप को देखा हो तो इमेज किस तरीके की फॉर्म होती है। एक तो हमारी वर्चुअल होती है यानी कि इमेजिनरी, ठीक है, आभासी होती है जो हमारी इमेज बनती है उसके अंदर। दूसरा इरेक्ट होती है यानी कि सीधी होती है और सेम साइज़ की होती है, ठीक है, यानी कि उसी आकार की होती है, जितने आकार के हम हैं, जितने बड़े हम हैं उतनी ही बड़ी इमेज भी होगी, ठीक है। और लेकिन एक चीज़ और है, शीशे के अंदर आप लोग देखते होंगे कि आप अगर उसमें सीधा हाथ उठाते तो शीशे में उल्टा हाथ उठा उठता है, ठीक है, वो चीज़ ध्यान रखना है इसमें। चलिए अब हम लोग देख लेते हैं अपने मिरर्स। जनरली हम लोग कॉनकेव और कॉन्वेक्स मिरर समझेंगे, उसके बाद हम लोग बेसिक प्रिंसिपल समझेंगे कि हमारा जो स्फेरिकल मिरर होता है वो कैसा होता है। देखिए एक मान लीजिए स्फेयर का मतलब क्या आता है, एक गोला होता है, ठीक है, एक स्फेयर है, उसमें से अगर मैं एक पार्ट इस तरीके से मैं ऐसे करके कट कर लेता हूँ, ठीक है, तो मैंने यहाँ पे क्या किया, एक पार्ट इस तरीके से मैंने इसे कट करके निकाल लिया, तो और इस साइड पे मैंने पॉलिश कर दी, और ये वाला गड्ढे वाला साइड है तो इसको मैं क्या बोलूँगा, कॉनकेव मिरर, ठीक है। केव का मतलब गुफा, यानी कि गुफा कैसी होती है, झुकी हुई सी होती है, अंदर से गड्ढा टाइप में होता है, तो यहाँ पे भी गड्ढा है। तो स्पून का एग्जांपल लेके समझ सकते हो आप कि स्पून इस तरीके से और यहाँ पे गड्ढे वाला साइड जो होता है वो कॉनकेव साइड होता है, ठीक है। दूसरा है आपका इस तरीके से हमने पार्ट ले लिया ऐसे करके, यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, अब यहाँ पे इमेज जो फॉल होगी उसे हम लोग बोलेंगे कॉन्वेक्स मिरर, ठीक है, यानी कि उठी हुई साइड। तो इस तरीके से चम्मच का जो ये उल्टा वाला भाग होता है ये हमारा क्या होता है, कॉन्वेक्स साइड होता है, ठीक है। आप जब कॉन चम्मच लेना, चम्मच में आप अपना इमेज देखना, इमेज देखोगे तो आपको जिस साइड गड्ढा होता है उस साइड आपको हमेशा उल्टी इमेज दिखाई देगी, ठीक है। और जिस साइड बच्चों उठी हुई साइड होती है उस साइड देखोगे तो आपको सीधी इमेज दिखाई देगी। तो यहाँ से आप लोग समझ सकते हो कि किस तरीके के कॉनकेव मिरर होते हैं, किस तरीके के कॉन्वेक्स मिरर होते हैं। और मैं आपको बाद में ये भी बताऊंगा कि कॉनकेव मिरर किस तरीके से कन्वर्जिंग का काम, कन्वर्जिंग मिरर्स का काम करते हैं, और ये जो होता है लाइट को डाइवर्ज करने का काम करते हैं, ठीक है। उससे पहले आप बेसिक प्रिंसिपल जान लो। बेसिक प्रिंसिपल क्या होते हैं, हम लोग कैसे समझेंगे। मान लिया कि हमारे पास ये कॉनकेव मिरर है हमारा, स्फेरिकल मिरर ले लिया हमने। स्फेरिकल मिरर में बच्चों बिल्कुल जो ये वाला पोर्शन होता है इसे हम लोग बोलते हैं पोल। क्या बोलते हैं? पोल, यानी कि हिंदी में इसे बोलते हैं हम लोग ध्रुव, ठीक है। पोल से मान लिया कि यहाँ तक की हमने दूरी ले ली, इसे हम लोग बोलेंगे एफ, यानी कि यहाँ पे मैं लिखता जाता हूँ, ठीक है, आप लोग लिख लेना। पी मीन्स पोल यानी कि ध्रुव, एफ का मतलब होता है फोकस पॉइंट, हम लोग इसे बोलेंगे फोकस पॉइंट, यानी कि हिंदी में बोले तो हम लोग इसे बोलेंगे फोकस बिंदु, ये वाला जो बच्चों पॉइंट है, ठीक है। उसके बाद जितनी डिस्टेंस पोल से लेके फोकस के बीच में उतनी ही डिस्टेंस पे हम लोग एक और पॉइंट लगाएंगे और यहाँ पे क्या होगा हमारा सेंटर ऑफ कर्वेचर, इसे हम लोग बोलते हैं वक्रता बिंदु, सॉरी वक्रता केंद्र बोलते हैं इसे हम लोग, वक्रता केंद्र, यानी कि सी का मतलब सेंटर ऑफ कर्वेचर, ठीक है, सेंटर ऑफ कर्वेचर इसे हम लोग बोलते हैं। अब यहाँ पे ध्यान देना कि फोकस से लेके जो पोल तक की दूरी होगी उसे हम लोग बोलेंगे फोकल लेंथ। क्या बोलेंगे? Focal length. ये बच्चों बहुत काम आने वाली है, जब न्यूमेरिकल सॉल्व करोगे तो वहाँ पर बहुत काम आएगी, ठीक है। वक्रता केंद्र से लेके जो हमारी ध्रुव के बीच की दूरी होती है उसे हम लोग बोलते हैं सेंट, रेडियस ऑफ कर्वेचर। क्या बोलते हैं? रेडियस ऑफ कर्वेचर, यानी कि वक्रता त्रिज्या भी हिंदी में इसे बोला जाता है, ठीक है। और शीशा जो है कितना बड़ा है पीछे, मतलब उसकी बाहरी पोर्शन जो है उसको हम लोग अपरेचर बोलते हैं, A double P R E A T U R E, aperture बोलते हैं, हिंदी में इसे द्वारक बोला जाता है, ठीक है। वैसे इसका न्यूमेरिकल में कोई ज़्यादा यूज़ नहीं है, आपका यूज़ खाली किस चीज़ का है, पोल पता होना चाहिए, फोकस पता होना चाहिए, सेंटर ऑफ कर्वेचर यानी कि फोकल लेंथ और रेडियस ऑफ कर्वेचर क्या है। और सबसे मेन चीज़ ये जो लाइन है इसे हम लोग बोलते हैं प्रिंसिपल एक्सिस, इसे हम लोग बोलते हैं प्रिंसिपल एक्सिस, यानी कि मुख्य रेखा बोलते हैं बच्चों हम लोग इसे, ठीक है। I hope आप लोगों को यहाँ तक बातें क्लियर हों। ध्या-, एक बार मैं अगेन रिपीट कर देता हूँ। इसे हम लोग बोलते हैं बच्चों, शीशे का जो बिल्कुल मिडल पॉइंट होता है उसे हम लोग बोलते हैं पोल। और वहाँ से देखिए, अगर मैं आपको और अच्छी तरीके से समझाऊँ तो इसका देखिए हमने क्या किया था, एक गोल मिरर का, स्फेरिकल मिरर का हमने ये वाला पार्ट लिया था, ठीक है। इस तरीके से हमने उसे काटा, तो यहाँ पे जो इसका बिल्कुल सेंटर होता है वही होता है सेंटर ऑफ कर्वेचर, ठीक है। आप अगर ध्यान से देखोगे तो इस तरीके से अगर मैं पूरा इसे सर्कल कंप्लीट करूँ तो यहाँ पे कुछ हमारा सेंटर आ जाएगा। अच्छे से बना लेना वो अलग बात है। तो यहाँ पे हमारा कुछ सेंटर आ जाएगा, तो ये सेंटर ऑफ कर्वेचर और सेंटर ऑफ कर्वेचर यहाँ पे क्या हो गया, पोल हो गया। और इनके बीच में बिल्कुल जस्ट क्या आ जाता है, हमारा फोकस पॉइंट आ जाता है, ठीक है, जहाँ पे सारी की सारी रेज आके कलेक्ट होती हैं, है ना। उसके बाद जो बच्चों हम लोग पढ़ेंगे, अब हम लोग पढ़ेंगे कि कॉन्केव मिरर और कॉन्वेक्स मिरर में किस तरीके से रे डायग्राम्स वगैरह बनते हैं, किस तरीके से इमेज की फॉर्मेशन होती है। लेकिन वहाँ पे वो चीज़ समझने के लिए मैं आपको बता दूँ, हमें छः स्टेप में पढ़ना पड़ेगा कॉन्केव मिरर के बारे में। कॉन्वेक्स में तो उतना नहीं है, लेकिन कॉन्केव में छः स्टेप में पढ़ना पड़ेगा। कैसे? एक बार ऑब्जेक्ट को हम लोग इन्फिनिटी पे रखेंगे, यानी कि हम कहाँ रख रहे हैं उस ऑब्जेक्ट को, अनंत पे रख रहे हैं। दूसरे स्टेप में हम लोग सेंटर ऑफ कर्वेचर से बियॉन्ड रखेंगे, तो beyond the centre of curvature. अगले हम लोग धीरे धीरे क्या कर रहे हैं, मिरर के पास आते जा रहे हैं। तीसरे स्टेप में हम लोग सेंटर ऑफ कर्वेचर पे रखेंगे। चौथे स्टेप में हम लोग सेंटर ऑफ कर्वेचर और फोकस के बीच में, पांचवें स्टेप में हम लोग फोकस पे, और छठे लास्ट स्टेप में हम लोग पोल और फोकस के बीच में उस ऑब्जेक्ट को रखेंगे। तो इस तरीके से हम लोग को रे डायग्राम्स बनाने सीखने, किस तरीके से रे डायग्राम बनेगा। अब रे डायग्राम बना, बनाना जब सीख जाओगे तभी जानोगे कि किस तरीके से हम लोग इसका न्यूमेरिकल जो है वो सॉल्व करेंगे, ठीक है। और अगली वीडियो जो है मैं जल्द से जल्द डाल दूंगा, जिसमें मैं रे डायग्राम को आपको बहुत अच्छी तरीके से समझाऊंगा कि भाई रे डायग्राम जो है वो बनेंगे कैसे, ठीक है। अगर आप लोगों ने चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया हो तो बच्चों चैनल सब्सक्राइब कर देना है। Thank you for watching the video.